नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, मैं करुणा आज लेकर आई हूँ क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए एक स्पेशल न्यूज़ और उसकी सभी जानकारियाँ, और वो न्यूज़ है आपकी CUET टेस्ट के रिगार्डिंग। तो जो बच्चे इस साल ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहे हैं, अपना बोर्ड एग्ज़ाम सेकेंड टर्म का देने वाले हैं और एडमिशन लेने वाले हैं अपने यूजी कोर्स में, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो दोस्तों, अगर आप शिक्षा प्रवाह पर पहली बार आए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आप इस तरह की इन्फॉर्मेशंस को सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों, आज मैं आपके सभी क्वेश्चंस के आंसर लेकर के आई हूँ जो हैं आपके CUET टेस्ट पर बेस। CUET 2022 यानी कि कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट क्या है? तो बेटा, ये एक यूजी कोर्सेज में एडमिशन का नया तरीका जो यूजीसी ने निकाला है। यानी कि आप क्या करते थे, जब आपको ट्वेल्थ के बाद ऐसे कॉलेज में एडमिशन लेना होता था तो आप अपना जिस यूनिवर्सिटी में आपको एडमिशन लेना होता था उस यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस टेस्ट आप देते थे। पहले फॉर्म भरते थे, फिर एंट्रेंस देते थे, फिर टेस्ट देते थे। इस तरह से आप दो तीन यूनिवर्सिटी के अलग-अलग टेस्ट देते थे और उसके बाद जहां आपका नंबर आता था या जहां आप एडमिशन लेना चाहते थे उस यूनिवर्सिटी में आप अपना एडमिशन लेते थे। लेकिन अभी ऐसा नहीं है, ठीक है। अभी जो आपको 2022 से एडमिशन लेना है तो उसके लिए आपको देना पड़ेगा CUET, ठीक है। अब ये कब होगा, क्या इसका एग्ज़ाम पैटर्न होगा, कितने मार्क्स का ये पेपर होगा, ये सारी डिटेल मैं आपको आगे देने वाली हूँ। तो आप शिक्षा प्रवाह के साथ बने रहें और वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो अब ये है क्या और इसको कैसे शुरू किया जाएगा? तो ये एक जर्नल सा टेस्ट है, सामान्य टेस्ट है ये, ठीक है। इसमें जो नंबर आपको मिलेंगे उन नंबरों के आधार पर आप पूरे देश में, हाँ जी पूरे इंडिया में किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हैं, अगर आप नंबर ले आते हैं और मेरिट में आ जाते हैं तो। इसके साथ ही साथ इस बात को बेटा याद रखना कि 10वीं क्लास के नंबरों को महत्व नहीं दिया जाएगा, है ना। आपके टेंथ क्लास में कितने भी अच्छे नंबर क्यों नहीं हैं और बहुत कम नंबर ही क्यों ना आए हों, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये टेस्ट अब कौन कंडक्ट कराएगा, तो ये कराएगा नेशनल टेस्ट एजेंसी यानी कि एनटीए इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराएगी। और एनटीए वही एजेंसी है जो आजकल कंडक्ट करा रही है यूजीसी के एग्ज़ाम्स को। तो बेटा अब आप इस टेस्ट को देने की ज़रूरत क्या है? तो इस टेस्ट को आपको देने की ज़रूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी? तो अगर आपको अंडर ग्रेजुएट कोर्स में एडमिशन लेनी है तो आपको ये टेस्ट देने की ज़रूरत पड़ेगी। अब ये किस तरह से होगा? तो किस तरह से होगा? ये एक कंप्यूटर पर बेस्ड बेटा टेस्ट होगा। आप जब इसका एंट्रेंस एग्ज़ाम देने के लिए जाएंगे तो आपको एक सिस्टम दिया जाएगा, जिस सिस्टम में आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो आएगा और वो क्वेश्चन पेपर का पैटर्न कैसा होगा, तो वो होगा एमसीक्यू बेस, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे उस क्वेश्चन पेपर में जो आपको सबमिट करने होंगे उसी सिस्टम पर, यानी कि ऑनलाइन एग्ज़ाम आपका होगा जो आप फिजिकली अपीयरेंस में देंगे, जो सेंटर आपको प्रोवाइड किया जाएगा एनटीए के द्वारा। ठीक है बेटा। अब बहुविकल्पीय प्रश्न जैसे कि आपने टर्म फर्स्ट में पढ़े हैं, पूरी की पूरी पॉलिसी गवर्नमेंट इस बार ऐसे लेकर आई है जिसमें कि आपके लिए आप पहले से उसके हैबिचुअल हो गए हो, बिल्कुल नया नहीं है। टर्म फर्स्ट में आपने बहुविकल्पीय MCQ based question paper solve किया है, आंसर्स दिए हैं, याद किया है, उसी पैटर्न पर आपका ये CUET टेस्ट होने वाला है। अब इसके अंदर आ, कौन से सिलेबस से आपसे पूछा जाएगा? तो ये पूछा जाएगा आपके N C R T E N C E R T के सिलेबस से, जो कि बारहवीं क्लास का आपका सिलेबस होगा, उसी सिलेबस के आसपास आपसे ये चीज़ें पूछी जाएंगी, क्वेश्चन पेपर आपका तैयार किया जाएगा। अब बात आती है कि किस लैंग्वेज में बेटा ये आपका टेस्ट होगा, कौन-कौन सी भाषा में आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। तो तेरह लैंग्वेज में बेटा आप इस टेस्ट को दे सकते हैं और वो लैंग्वेज कौन-कौन सी होंगी, तो हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, गुजराती, बंगाली, पंजाबी, कन्नड़, इसके अलावा ओडिया, असमिया, मलयालम, मराठी, तमिल और तेलुगु, इन तेरह भाषाओं में आप इस टेस्ट को दे सकते हैं। जो आपको सूटेबल लगे उस लैंग्वेज में आप इस टेस्ट को दे सकते हैं। अब इसके बाद एक बड़ा प्रश्न आपके दिमाग में आ रहा होगा, तो क्या बारहवीं क्लास के नंबरों की कोई वैल्यू नहीं है? मतलब हम कितने भी मार्क्स ले आए उससे कोई वैल्यू नहीं है? तो ऐसा भी बिल्कुल नहीं है। ऐसा ना हो कि आप पढ़ाई ना करें और सोचें कि बस CUET की तैयारी कर लेते हैं और उसके अंदर हम अच्छे मार्क्स ले आते हैं, मेरिट ले आते हैं और फिर हमारा एडमिशन नहीं, एडमिशन हो जाएगा। तो बेटा ऐसा नहीं है, बारहवीं में भी आपको अच्छे नंबर लाने हैं। क्यों लाने हैं? क्योंकि कुछ यूनिवर्सिटी इस तरह से डिसाइड कर सकती हैं कि टेस्ट में सिर्फ वही बच्चा बैठेगा जिसके बारहवीं में सिक्सटी परसेंट मार्क्स हों या सेवेंटी परसेंट मार्क्स हो। ठीक है, यानी कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया CUET में पार्टिसिपेट करने के लिए रखा जा सकता है यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा। तो इस वजह से ट्वेल्थ में भी मेहनत करनी है और बहुत अच्छे से मार्क्स आपको लेकर के आने हैं। अब ये कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी जो है इस टेस्ट को ले रही हैं, यानी CUET के माध्यम से कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो अपने एडमिशन देंगी, तो वो Delhi university, JNU university के समेत इस तरह की 45 सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं जो इस एंट्रेंस टेस्ट के बिहाफ पर ही एडमिशन देंगी। तो ठीक है बेटा, ये थी जानकारी आपकी इसके, आ, CUET के बारे में, क्या है, कैसे है, क्या आएगा। अब आपका कब तो एंट्रेंस है, कब आप इस फॉर्म को फिल करेंगे वो देख लेते हैं। तो दोस्तों आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है NTA, national testing agency का एक पब्लिक नोटिस। तो बेटा ये जो पब्लिक नोटिस है ये, आ, अभी, हाँ तो बेटा सॉरी, तो बेटा ये पब्लिक नोटिस जारी कर दिया है किसने, एनटीए ने, और कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के रिगार्डिंग। और ये इन्होंने 2 तारीख को यानी कि 2 अप्रैल को इस नोटिस को इन्होंने निकाला है। और इसके अंदर ये लोग कह रहे हैं कि national testing agency has been entrusted with the responsibility of conducted the under graduate entrance test, यानी कि इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेती है, एनटीए लेती है। कौन से सेशन की, 2022-23 के एडमिशन की यूजीसी में, यूजी में यानी कि अंडर ग्रेजुएट कोर्स में इसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो एनटीए लेती है। ठीक है, अब इसके लिए आपको क्या करना होगा, तो the national testing agency NTA will be conducted the common university entrance test 2022 for admission to various under graduate courses programme offered by central and other participating university institutes, institutes across the country. और कौन से सेशन के लिए, 22 और 23 के लिए। और कौन से मोड पे कराएगी ये, सीबीटी मोड पर, कंप्यूटर पर आपका यानी कि सिस्टम पर आपका ये होगा। अब duration of online registration and submission of application form for CUET, तो कब आप अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट भी बेटा आ गई है 6 अप्रैल से लेकर के 6 मई 2022 तक इवनिंग में 5 बजे तक आप इस, आ, को, आ, इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और लास्ट डेट आपके फ़ी, फ़ी सबमिट करने की जो आपकी लास्ट डेट होने वाली है वो होने वाली है 6 मई। ठीक है, 6 मई को 12 बजे से पहले पहले, 11:50 से पहले पहले आपको अपनी फ़ीस भी सबमिट कर देनी है। आपका एग्ज़ाम कब होगा, तो डेट ऑफ एग्जामिनेशन है बेटा आपकी first and second week of July, यानी कि पहले और दूसरे सप्ताह जुलाई के पहले और दूसरे सप्ताह में आपका डेट ऑफ एग्जामिनेशन डिक्लेयर कर सकती है एनटीए। एग्ज़ाम का टाइम कितना होगा? तो दो स्लॉट में बेटा आपका एग्ज़ाम होगा, यानी कि दो शिफ्ट में आपका दो स्लॉट में होगा। तो पहला जो है वो सवा तीन घंटे का होगा और जो दूसरा है वो पौने चार घंटे का होगा। और मिनट्स यानी कि 195 मिनट्स एंड 225 मिनट्स इसके अंदर। अब आपका जो मोड ऑफ एग्जामिनेशन है वो क्या है, तो बेटा मैं आपको बता चुकी हूँ ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, कंप्यूटर पर आपका टेस्ट लिया जाएगा। पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन का क्या होगा, तो एमसीक्यू बेस होगा। और मीडियम ऑफ पेपर मैंने तेरह भाषाएं आपको बताई थी, वो सभी तेरह भाषाओं पर आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। अब candidate who desire to appear in CUET UG 2022 may read the detail information bulletin hosted. अगर आपको इसके बारे में और जानकारी चाहिए तो बेटा यहाँ पर आपको दो वेबसाइट दी हुई हैं, आप इन दोनों वेबसाइट पे जा कर के इसके बारे में और जानकारी ले सकते हैं। ठीक है बेटा, किसके बारे में आप प्रॉस्पेक्टस यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आप इसके अलावा कौन-कौन से इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी इस एंट्रेंस एग्ज़ाम के बिहाफ पर एडमिशन देंगे वो आप देख सकते हैं। क्या इसकी एलिजिबिलिटी है वो आप चेक कर सकते हैं। कितने ड्यूरेशन का एग्ज़ाम होगा, क्या टाइमिंग होगी, क्या मीडियम होगा, ये तो सब आपको बताया। फ़ी ऑफ एग्जामिनेशन क्या होगी वो चीज़ भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके रिगार्डिंग एक वीडियो और मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी जिसके अंदर ये सारी डिटेल होगी। तो आप शिक्षा प्रवाह पर अगर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाएंगे। आपका सिलेबस, आपकी जो एग्ज़ाम की सिटीज़ होंगी, कौन-कौन सी सिटीज़ में एग्ज़ाम कंडक्ट होगा, ये सारी चीज़ें आपको पता चलेंगी किसमें, इन वेबसाइट पर। तो बेटा कैंडिडेट में अप्लाई ऑनलाइन ओनली, अगर आपको ऑनलाइन फॉर्म आप भरना चाहते हैं तो ऑनलाइन फॉर्म तो बेटा जो आप भरेंगे वो इस वेबसाइट पर भरेंगे और जो पीरियड आपको दिया गया है उसी पीरियड के अंदर भरेंगे। जो आपका फ़ी पेमेंट का जो तरीका है वो क्या होगा तो वो मैं आपको बता देती हूँ। इन्होंने मेंशन किया हुआ है कि फ़ी पेमेंट जो है आपकी डेबिट क्रेडिट कार्ड से हो सकती है। आपकी फ़ी पेमेंट डेबिट क्रेडिट कार्ड से हो सकती है। इसके अलावा इंटरनेट बैंकिंग और पेटीएम से भी आप अपनी फ़ी को पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपको कोई क्वारी करनी है तो एनटीए ने एक नंबर यहाँ पर आपको प्रोवाइड किया है, इस नंबर पर आप क्वारी कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा देखते हैं एनटीए और क्या जानकारी हमें दे रहा है। तो the candidate are advise to keep visiting the official website. आप समय समय पर इन वेबसाइट्स, जो वेबसाइट्स यहाँ पर एनटीए ने आपको दी हैं, इन इस वेबसाइट्स पर आप जा सकते हैं और अपडेट रख सकते हैं खुद को अपने यूजी एडमिशन के रिगार्डिंग। तो बेटा ये है एक आ, पब्लिक सर्कुलर जो कि निकाला है दो तारीख को एनटीए ने। आशा करती हूँ दोस्तों आपको वीडियो बहुत अच्छे से समझ आई होगी, CUET के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको मिल गई होगी। तो बेटा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कर दें, जिससे कि आप दोनों दोस्त या चारों दोस्त एक साथ एक ही यूनिवर्सिटी में पढ़ाई कर सकें।